Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे प्रवासी भारतीय और indian diaspora के बारे में। एक कम्युनिटी जो भारत में सबसे ज़्यादा पैसा भेजती है, तीन देशों में उसके प्रधानमंत्री हैं, दो देशों में राष्ट्रपति और एक देश में उपराष्ट्रपति। दुनिया की टॉप कंपनियों में उसके सीईओ हैं। हम बात कर रहे हैं भारतीय प्रवासियों के बारे में। इनका कद इस बात से समझा जा सकता है कि भारत के राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, विदेश मंत्री और कई ताकतवर कैबिनेट मंत्री इनके स्वागत के लिए 9 जनवरी को इंदौर पहुंचे। मौका था सत्र में pravasi bharatiya divas सम्मेलन का। अब हम बात करेंगे प्रवासी भारतीयों में कौन शामिल होते हैं। डायस्पोरा एक ग्रीक वर्ड है। ग्रीक में इसका मतलब होता है बीजों को बिखेरना, यानी कि स्कैटरिंग ऑफ शीट्स। बाद में डायस्पोरा शब्द का यूज ज्यू समुदाय के लोगों के लिए होने लगा, जिन्हें विभिन्न देशों से बाहर निकाल दिया गया और दूसरे देश में वो बस गए। डायस्पोरा यानी प्रवासी शब्द आमतौर पर उन्हीं लोगों के लिए उपयोग किया जाता है जो किन्हीं वजहों से अपने मूल देश से बाहर रह रहे होते हैं। यानी भारत से जो लोग दूसरे देशों में चले गए हैं उन्हें ही indian diaspora या प्रवासी भारतीय कहते हैं। ब्रिटिश शासन के दौरान बड़ी संख्या में भारतीय फिजी, केन्या और मलेशिया जैसे देशों में गए, जो खुद भी ब्रिटिश कॉलोनी थे। यह आज़ादी के बाद विभिन्न सामाजिक स्तरों पर जारी रहा। अब भारतीय ब्रिटेन, अमेरिका और खाड़ी देशों में जाना पसंद करते हैं। indian diaspora को पहले तीन कैटेगरी में बांटा गया था। पहला है Non-resident Indians यानी एनआरआई, ऐसे भारतीय नागरिक जो रोजगार या शिक्षा के लिए अस्थायी रूप से छह महीने के लिए दूसरे देश में चले गए हों। इनमें से कुछ भारतीय नागरिक विदेश में ही बस जाते हैं और उस देश की नागरिकता प्राप्त कर लेते हैं। ऐसे लोगों को एनआरआई कहा जाता है। फिर आता है Persons of Indian origins यानी PIO, एक ऐसा शख्स जो जन्म से या वंश से तो भारतीय है परंतु वह भारत में रहता नहीं है। इसके बाद आता है ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया यानी कि ओसीआई, ऐसा व्यक्ति जो 26 जनवरी 1950 को या उसके बाद भारत के नागरिक थे या उस तारीख पर भारत का नागरिक बनने योग्य थे या 15 अगस्त 1947 के बाद भारत का हिस्सा बने, किसी क्षेत्र से संबंधित थे, या ऐसे व्यक्ति का बच्चा या पोता जो अन्य मानदंड पूरे करता हो, उनको ओसीआई कहते हैं। भारतीय मूल के विदेशी नागरिकों के लिए पहली बार साल 2002 में पीआईओ कार्ड को लॉन्च किया गया था। इसका उद्देश्य विदेशों में रह रहे भारतीयों को उनकी थर्ड जनरेशन से जोड़ना था। ओसीआई कार्ड को 2005 में लागू किया गया था। इसमें पीआईओ कार्ड की तुलना में ज़्यादा बेनिफिट दिए गए थे। यह कार्ड जीवन भर के लिए वैलिड था। 2015 में पीआईओ कार्ड स्कीम को भारत सरकार ने वापस ले लिया और इसे ओसीआई में मर्ज कर दिया।
अब हम बात करेंगे दुनिया भर में प्रवासी भारतीयों की संख्या कितनी है। भारतीय विदेश मंत्रालय की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया भर के 100 से ज़्यादा देशों में 3.2 करोड़ indian diaspora है। देश के बाहर रहने वाले भारतीयों की संख्या पिछले 28 सालों में 346% बढ़ी है। 1990 में विदेश में रहने वाले भारतीयों की संख्या 90 लाख थी। अप्रैल 2022 में लोकसभा में एक सवाल का जवाब देते हुए केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद रॉय ने बताया था कि 1 जनवरी 2015 से 30 सितंबर 2021 के बीच करीब 9 लाख लोगों ने भारतीय नागरिकता छोड़ दी है, यानी हर रोज करीब 350 भारतीय नागरिक देश की नागरिकता छोड़ रहे हैं। टॉप 10 देश जहां पर सबसे ज्यादा indian diaspora है उसमें अमेरिका नंबर वन पे है, उसके बाद यूएई का नंबर आता है, तीसरे स्थान पे मलेशिया, चौथे नंबर पर सऊदी अरब, फिर म्यांमार, ब्रिटेन और कनाडा, इसके बाद श्रीलंका और साउथ अफ्रीका और कुवैत आते हैं। अब हम बात करेंगे भारतीय मूल के उन व्यक्तियों के बारे में जो दूसरे देशों में प्रधानमंत्री और उपराष्ट्रपति की पोस्ट पे हैं। इस समय दुनिया के तीन देशों में ब्रिटेन, पुर्तगाल और आयरलैंड में भारतीय मूल के प्रधानमंत्री हैं। ब्रिटेन में ऋषि सुनक, आयरलैंड में लियो वराडकर और पुर्तगाल में एंटोनियो कोस्टा प्रधानमंत्री हैं। इसके साथ ही अमेरिका की उपराष्ट्रपति कमला हैरिस भी indian diaspora से आती हैं। गुयाना के राष्ट्रपति मोहम्मद इरफान अली और सूरीनाम के राष्ट्रपति चंद्रिका प्रसाद संतोखी भी भारतीय मूल के हैं। वहीं लगभग 30 देशों में दो से ज्यादा सांसद भारतीय मूल के हैं। दुनिया भर की टॉप फॉर्चून 500 कंपनियों में 12% सीईओ भारतीय मूल के ही हैं। इनमें गूगल से लेकर माइक्रोसॉफ्ट जैसी कंपनियां शामिल हैं। अब यहाँ पर यह सवाल आता है कि क्यों है भारतीय प्रवासियों का इतना महत्व विश्व में भी और भारत में भी। प्रवासी भारतीय यानी indian diaspora अपने मूल देश के हितों को विदेश में आगे बढ़ाने में अहम भूमिका निभा सकते हैं, यानी वे एक ब्रिज की तरह काम करते हैं। प्रवासियों के लिए अपने मूल देश के विकास में मदद करने का सबसे आसान तरीका कमाई का एक हिस्सा भारत भेजना है। प्रवासियों की ओर से घर भेजे जाने वाली कमाई के लिहाज से साल 2022 सबसे अच्छा रहा है। इस दौरान इस दौरान प्रवासियों ने 100 अरब डॉलर यानी 826 करोड़ रुपए भारत भेजे हैं और विश्व के अन्य देशों की तुलना में भारत इस मामले में टॉप पर रहा है। प्रवासियों ने 2008 के भारत अमेरिकी परमाणु समझौता कराने में सबसे बड़ी भूमिका निभाई थी, यानी कि पॉलिटिकल लॉबिंग का काम किया था। उस वक्त इस समझौते का अमेरिकी कांग्रेस में काफी विरोध हो रहा था, लेकिन अमेरिका में प्रवासी भारतीय एक समूह बनकर सरकार के लिए आगे आते हैं। एक एक करके विरोध करने वाले अमेरिकी सांसदों से मिलकर उन्हें कन्विंस करते हैं। इसके बाद ये समझौता हो जाता है। तो इसलिए indian diaspora का बहुत अधिक महत्व भी है।
भारतीय प्रवासी दिवस मनाने का उद्देश्य क्या है? pravasi bharatiya divas सम्मेलन आयोजित करने का प्रमुख उद्देश्य प्रवासी भारतीय समुदाय की उपलब्धियों को मंच प्रदान कर उनको दुनिया के सामने लाना है। प्रवासी भारतीयों की भारत के प्रति सोच, भावना की अभिव्यक्ति, देशवासियों के साथ सकारात्मक बातचीत के लिए एक मंच उपलब्ध कराना है। विश्व के सभी देशों में प्रवासी भारतीयों का नेटवर्क बनाना, युवा पीढ़ी को प्रवासियों से जोड़ना तथा विदेशों में रह रहे भारतीय कामगारों की कठिनाइयां जानना और उन्हें दूर करने का प्रयास करना, ये सारे उद्देश्य हैं ये दिवस मनाने के। अब यहाँ पर सवाल ये आता है कि 9 जनवरी को ही क्यों मनाया जाता है ये दिवस, यानी कि pravasi bharatiya divas 9 जनवरी को क्यों मनाया जाता है? भारत सरकार हर साल 9 जनवरी को pravasi bharatiya divas का आयोजन करती है। दरअसल महात्मा गांधी इसी दिन साउथ अफ्रीका से साल 1915 में भारत वापस लौटे थे। महात्मा गांधी को सबसे बड़ा प्रवासी माना जाता है, जिन्होंने न सिर्फ भारत के स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व किया बल्कि भारतीयों के जीवन को हमेशा के लिए बदल कर रख दिया। इसके साथ ही आज का हमारा ये टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.